Hello everyone, I welcome you all to makeiteasy. Today we are going to see what is vapour pressure. देखिए vapour pressure क्या होता है आज हम ये समझने वाले हैं। नॉर्मली अगर हम सोचते हैं तो वेपर मतलब होता है कि वेपर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे और वो कुछ प्रेशर अप्लाई कर रहे होंगे। कैसे प्रेशर अप्लाई करते हैं? प्रेशर एक एक्सटर्नल फोर्स होता है, तो वेपर जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो किसी सरफेस पे नॉर्मली या फिर परपेंडिकुलर उस सरफेस पे फोर्स अप्लाई कर रहे होंगे, तो उसी को हम vapour pressure कह सकते हैं रफली। आइए समझते हैं vapour pressure क्या होता है। देखिए सबसे पहले अगर हम देखें तो इवेपोरेशन हमने पढ़ा होता है बचपन में। तो इवेपोरेशन में क्या होता है कि जो भी हमारा वाटर होता है, जैसे कि आप मान लें एक दिन आपका रेनी डे रहा, उस दिन आपका कोई small water pool, water pool form हो गया, तो अगले दिन अगर सनी डे आए या सन रहे तो उसकी प्रेजेंट में आपको इवेपोरेशन देखने को मिल सकता है। उसमें होता क्या है, जो भी हमारा वाटर होगा वो वाटर वेपर में बदल जाएगा। तो वाटर कहीं और नहीं जाता उड़ के, वो वाटर वेपर बन जाता है और एयर के साथ या एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट एयर के साथ मिक्स हो जाता है। तो यही हमारा इवेपोरेशन होता है बेसिकली। देखिए इवेपोरेशन को अगर और डिटेल में समझें तो हमारे पास ये कंटेनर है जिसमें कि वाटर भरा हुआ है। तो एक मॉलिक्यूल वाटर का जो एक मॉलिक्यूल है वो दूसरे से कोहेसिव फोर्स या फिर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स से जुड़ा हुआ होगा। तो मान लिया इसी तरीके से सरफेस पे भी कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल प्रेजेंट होंगे जो कि कोहेसिव फोर्स कह लो या इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कह लो या फिर हाइड्रोजन बॉन्ड कह लो, उससे जुड़े हुए होंगे। तो इनका कॉन्टैक्ट अगर आप देखें तो एयर के साथ भी है और साथ में लिक्विड के साथ भी, मतलब वाटर के साथ भी है। तो एयर के साथ कांटेक्ट होने के कारण इनका कोहेसिव फोर्स थोड़ा कम हो चुका है, राइट। या फिर यूँ कहें कि इनमें जो है इनकी डेंसिटी कम है। यही तो होता है कि अगर हम हॉट वाटर और कोल्ड वाटर को मिक्स करें तो हॉट वाटर ऊपर आ जाता है क्योंकि उसकी डेंसिटी क्या होती है, कम होती है, या फिर यूँ कहें कि उसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती है। तो अगर काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है इन मॉलिक्यूल्स की और एक टाइम बाद वो अगर किन्हीं सराउंडिंग की या एटमॉस्फेयर की कंडीशन से टेम्परेचर या प्रेशर में अगर वेरिएशन कुछ इस तरीके से आए कि मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए, तो वो क्या करेंगे, वो एक दूसरे से कोलाइड तो करेंगे ही, पर साथ में काइनेटिक एनर्जी अगर कोहेसिव फोर्स से, काइनेटिक एनर्जी जो होगी मॉलिक्यूल्स की वो अगर कोहेसिव फोर्स से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए या फिर आप कहें कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए, तो फिर क्या होगा, ये जो मॉलिक्यूल्स हैं ये एटमॉस्फेयर में या सराउंडिंग में ऊपर की ओर एस्केप कर जाएंगे, ठीक है। तो यही हमारा इवेपोरेशन होता है। इवेपोरेशन में क्या हुआ, सरफेस पे जितने भी मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं वो क्योंकि एयर के साथ भी कांटेक्ट में है तो काइनेटिक एनर्जी उनकी क्या हो गई, काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, कोहेसिव फोर्स कम हो गया। तो उसके कारण अब वो कुछ भी अगर सराउंडिंग में प्रेशर टेम्परेचर में कुछ चेंजेस आते हैं, जैसे कि हमने देखा कि सन के केस में वहाँ पे वाटर इवेपोरेट हो रहा है क्योंकि इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई है। तो अगर काइनेटिक एनर्जी इंटरमोलिकुलर फोर्स से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए तो मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, एटमॉस्फेयर में एस्केप करेंगे, इस फ्री सरफेस से ऊपर की ओर चले जाएंगे। यही हमारा इवेपोरेशन होता है, ठीक है। तो इवेपोरेशन हमने कहा किसी भी टेम्परेचर पे हो सकता है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी हो सकता है।
आइए देखिए यहाँ पे फर्दर यही इसी तरीके से हम एनिमेशन में समझ सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, किसी फ्री सरफेस से मॉलिक्यूल ऊपर की ओर जा रहे हैं और वही हमारा क्या होता है, इवेपोरेशन होता है। देखिए अब हमें यहाँ पे एक डिफरेंस समझना होगा इवेपोरेशन और बॉइलिंग के बीच में। जैसे अगर आप देखें इवेपोरेशन हम कहते हैं कि किसी भी टेम्परेचर पे हो सकता है, जैसे कि अभी हमने देखा कि रूम टेम्परेचर पे भी इवेपोरेशन होता है, भले ही स्लोअर रेट से होगा पर इवेपोरेशन होगा। दूसरा अगर हम बॉइलिंग देखें तो हम कहते हैं कि किसी सर्टेन टेम्परेचर पे, जैसे वाटर है तो उसके लिए 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या होगा, वाटर बॉइल करेगा, वाटर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे बॉइल करेगा। तो हम क्या कहते हैं कि बॉइलिंग के लिए किसी लिक्विड के लिए जो बॉइलिंग टेम्परेचर होगा वो एक सर्टेन टेम्परेचर होगा, जैसे कि वाटर के लिए 100 डिग्री सेंटीग्रेड। सेकंड, हम इवेपोरेशन और बॉइलिंग को इस तरीके से डिस्टिंग्विश करते हैं कि जो दूसरा डिफरेंस है कि ये जो इवेपोरेशन है ये लिक्विड और गैस के बीच में होता है। जो वाटर है जब वो वाटर वेपर बन गया तो वो गैस ही बन गया, एयर के साथ मिक्स हो गया, तो ये क्या हुआ, लिक्विड टू गैस के बीच में होता है इवेपोरेशन। और हम कहते हैं कि बॉइलिंग जो है वो सॉलिड, हमने यहाँ पे हीटअप करा है बर्नर की मदद से, तो इसका 100 डिग्री सेंटीग्रेड अचीव हो गया, तो ये बॉयल, बॉयल कर रहा है वाटर। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये कंटेनर सॉलिड है और सॉलिड और लिक्विड के बीच में क्या हो रहा है, हमारा बॉइलिंग हो रही है। तीसरा हम डिफरेंस इस तरीके से बता सकते हैं कि ये जो है, अ, इवेपोरेशन जो है सराउंडिंग की कंडीशंस पे डिपेंड करता है। एक्सटर्नल एजेंसी या एक्सटर्नल सोर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है किसमें, इवेपोरेशन में। और बॉइलिंग में हम कह देते हैं कि ये किसका रिजल्ट है, एक एक्सटर्नल एजेंसी या फिर हमने कोई हीट सोर्स लगाया यहाँ पे, बर्नर की मदद से हमने बॉईल करा वाटर को। तो ये हम डिफरेंस कहते हैं इवेपोरेशन और बॉइलिंग के लिए। पर ये डिफरेंस आप आगे जाके देखेंगे अगर वीडियो के एंड में तो आपको पता चलेगा कि इवेपोरेशन के लिए ये पॉइंट तो सही है, पर बॉइलिंग के लिए ये सारे पॉइंट एब्सोल्युटली ट्रू नहीं है। क्यों नहीं ट्रू है हम आगे देखेंगे। देखिए अब देखिए इवेपोरेशन और बॉइलिंग को डिस्टिंग्विश करने के लिए, इनको डिफरेंशिएट करने के लिए कुछ खास पॉइंट्स हो सकते हैं जिसकी मदद से आप VAPOUR PRESSURE को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। जैसे कि सरफेस फेनोमेना होता है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन में क्या होता है, सरफेस पे जो भी मॉलिक्यूल प्रेजेंट होंगे उनकी काइनेटिक एनर्जी जब बढ़ेगी बहुत ज़्यादा कोहेसिव फोर्स से या इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स से, तो होगा आपका इवेपोरेशन। पर बॉइलिंग क्या है, एक पूरी बल्क फेनोमेना है, इसमें पूरा वॉल्यूम इन्वॉल्व होता है, इस प्रोसेस में पूरा लिक्विड का वॉल्यूम इन्वॉल्व होता है। तो आप और भी डिफरेंस बता सकते हैं, बेसिक डिफरेंस, जैसे कि ये डिफरेंसेस सही हैं, ठीक है, VAPOUR PRESSURE को समझने के लिए। तो और क्या डिफरेंसेस बता सकते हैं कि इसमें बबल फॉर्मेशन नहीं होता है, बॉइलिंग में बबल फॉर्मेशन होता है, या फिर इवेपोरेशन कूलिंग इफेक्ट छोड़ के चले जाता है, पर बॉइलिंग का एज सच कोई कूलिंग इफेक्ट नहीं होता है। आइए देखें आगे, हमने समझा यहाँ पे कि इवेपोरेशन इस तरीके से होगा। देखिए अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो सरफेस पे, फ्री सरफेस पे मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं वो सरफेस को तो छोड़ ही रहे हैं, तो हमने क्या किया, इसको एक लिड से बंद कर दिया, इस तरीके से ढक्कन लगा दिया इसके ऊपर से। तो अब क्या होगा, जितने भी मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं वो इसी स्पेस में रहने वाले हैं।
तो मॉलिक्यूल क्या करेंगे, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, है ना, क्योंकि अगर आप देखें तो किसी भी सिस्टम का जो टेम्परेचर होता है वो degree of measure of hotness और कोल्डनेस नहीं होता है, वो क्या होता है, average translational kinetic energy of molecules ही टेम्परेचर कहलाता है। तो अगर इसका, इसका टेम्परेचर हाई है तो मतलब इसका काइनेटिक एनर्जी हाई होगी, और काइनेटिक एनर्जी जितनी हाई होगी ये उतने जल्दी गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होगा या फिर इस लिक्विड का, इस वाटर का वेपर बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमने क्या करा, इसको लिड से बंद कर दिया। तो अब क्या होगा, जो भी ये मॉलिक्यूल हैं जो कि सरफेस से जा रहे हैं ऊपर की ओर, है ना, जो कि सरफेस से इस स्पेस में एस्केप हो रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, पहला वो इस कंटेनर की वॉल से टकरा सकते हैं या फिर इस लिड से टकरा सकते हैं, दूसरा, तीसरा वो खुद के साथ कोलिजन कर सकते हैं, खुद के साथ क्या कर सकते हैं, कोलिजन कर सकते हैं। तो जब वो ऐसा करेंगे तो वो कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी जो भी उनके पास थी, जो भी बढ़ चुकी थी एटमॉस्फेरिक कंडीशन से या एम्बियंस की, एम्बियंस की कंडीशन से, वो अब वो उसको लूज करेंगे। तो जैसे जैसे वो लूज करेंगे वो क्या करेंगे, वापस से इस सरफेस में आएँगे। अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ी है तो उसके कारण वो ऊपर गए, गैस बने, और अगर काइनेटिक एनर्जी टकराने से, चाहे वो वॉल के साथ टकराएँ या लिड के साथ टकराएँ या फिर खुद से टकराएँ, तो क्या होगा, वो उस काइनेटिक एनर्जी को लूज करेंगे और वापस से कंडेंस हो जाएँगे या फिर कहें कि इस सरफेस में वापस से एंटर कर जाएँगे। पहले इवेपोरेट हुए, टकराए, काइनेटिक एनर्जी लूज हुई, फिर वापस से आ गए। तो यही होता है इसमें पूरा। अगर हम फर्दर देखें, देखिए पहले पहले क्या होता है, इनिशियली रेट ऑफ इवेपोरेशन काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा, और धीरे धीरे जब मॉलिक्यूल्स की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाए तो वो क्या करेंगे, अब कोलिजन करेंगे या फिर कंडेंस होना शुरू करेंगे। क्यों? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी लूज करेंगे, बहुत ज़्यादा हो जाएँगे। तो एक टाइम बाद क्या होता है, दोनों प्रोसेस साइमल्टेनियसली होने लग जाती हैं। रेट ऑफ इवेपोरेशन भी हो रहा है, कुछ मॉलिक्यूल्स हैं जो कि सरफेस से लीव कर रहे हैं और कुछ मॉलिक्यूल्स हैं जो कि क्या कर रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी लूज कर रहे हैं, वापस से इस सरफेस में आ जा रहे हैं और वाटर में एंटर कर रहे हैं। तो कुछ टाइम बाद क्या हो रहा है, यहाँ पे इवेपोरेशन भी हो रहा है और कंडेंसेशन भी हो रहा है। और अगर ये प्रोसेस यूँ ही चलता रहे तो एक बार ये होगा कि rate of evaporation rate of condensation के इक्वल हो जाएगा, rate of evaporation rate of condensation के इक्वल हो जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि जि-, जिस रेट से वो इवेपोरेट हो रहे होंगे उसी रेट से वो कंडेंस करेंगे, और यही कंडीशन होती है सैचुरेशन की कंडीशन, यही कंडीशन होती है सैचुरेशन की कंडीशन। सैचुरेशन में क्या होता है, देखिए एयर जो इसमें प्रेजेंट है उसके पास कुछ ना कुछ होल्डिंग कैपेसिटी होगी, या फिर मैं अगर किसी भी बैग या कंटेनर की बात करूं तो मैं उसमें एक, एक लिमिट तक ही सामान भर सकता हूं, उसके बाद नहीं भर सकता। तो इसी तरीके से एयर की अपनी कुछ होल्डिंग कैपेसिटी होती है, वो सर्टेन अमाउंट ऑफ वेपर ही होल्ड कर सकती है, उसके बाद वो, उसके बाद वो होल्ड नहीं कर सकती। तो वही कंडीशन होती है सैचुरेशन की कंडीशन, या फिर कहें कि इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो जाता है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, जितने भी मॉलिक्यूल्स यहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे इस स्पेस में, अगर वो 10 बिलियन हैं, अगर वो 10 बिलियन मॉलिक्यूल्स हैं तो वो 10 बिलियन ही रहेंगे कॉन्स्टेंटली। कैसे? हमने क्या कहा कि इवेपोरेशन हो रहा है, कंडेंसेशन हो रहा है। इवेपोरेट करते हुए कुछ मॉलिक्यूल्स ऊपर होंगे, कंडेंस करते हुए कुछ मॉलिक्यूल्स नीचे जा रहे होंगे, और कुछ मॉलिक्यूल्स यहाँ पे कॉन्स्टेंटली रहेंगे। तो हमने क्या कहा, यहाँ पे 10 बिलियन मॉलिक्यूल्स कॉन्स्टेंटली रहेंगे। किस तरीके से? अगर यहाँ पे हमने कहा 10 बिलियन मॉलिक्यूल्स हैं और एक एक्स्ट्रा यहाँ से इवेपोरेट होता है, ठीक है, और यहाँ पे मौजूद जो मॉलिक्यूल्स हैं वो 10 बिलियन ही हैं, तो अगर एक एक्स्ट्रा इवेपोरेट होगा तो एक एक्स्ट्रा यहाँ से कंडेंस भी होगा। इसका मतलब यहाँ पे जितने भी मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं वो लगभग सेम ही रहेंगे, ठीक है ना, वो चेंज नहीं करेंगे। तो यही है हमारी सैचुरेशन की कंडीशन या फिर इक्विलिब्रियम की कंडीशन, और इसी में ही हमारा rate of evaporation rate of condensation के इक्वल होगा। देखिए धीरे धीरे क्या होता है, जब ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलती है तो यहाँ पे क्या होता है, जो भी मॉलिक्यूल्स हैं वो इस फ्री सरफेस से लीव कर रहे हैं, तो इवेपोरेशन हो रहा होगा और कंडेंसेशन हो रहा होगा साथ ही साथ। तो इसी टाइम हमने कहा कि इस सरफेस, इस फ्री स्पेस में जो मॉलिक्यूल्स रहेंगे, अगर वो 10 बिलियन है तो वो 10 बिलियन ही रहेंगे, ठीक है ना, चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि अब जो एयर है वो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वेपर को होल्ड नहीं कर सकता। तो ऐसा होने पर अब क्या होगा कि एक पर्टिकुलर प्रेशर जो है ये वेपर एग्जर्ट करेगा किस पे, इस लिक्विड की फ्री सरफेस पे। जब सैचुरेशन या इक्विलिब्रियम कंडीशन आ जाएगी, ठीक है, टेम्परेचर अब कांस्टेंट है, टेम्परेचर चेंज नहीं कर रहा है, तो जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिसको हम सैचुरेशन कंडीशन कह रहे हैं, जहां पे वेपर जो है सैचुरेटेड वेपर है, तो जो ये सैचुरेटेड वेपर है जो पार्शियली भरा हुआ है, अब वो कुछ प्रेशर अप्लाई करेगा किस पे, इस फ्री सरफेस पे, लिक्विड की फ्री सरफेस पे। तो यही प्रेशर कहलाता है VAPOUR PRESSURE। आइए यहाँ पे देखें VAPOUR PRESSURE क्या होता है। The partial pressure exerted, the partial pressure exerted by saturated vapor under equilibrium condition on the surface of liquid. तो हमने यही कहा कि एक टाइम क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे rate of evaporation rate of condensation के इक्वल हो जाएगा, जिस टाइम पे यहाँ पे सैचुरेशन की कंडीशन होगी, और उस सैचुरेशन की कंडीशन में अब वेपर, अब एयर जो है या जो ये स्पेस है वो extra amount of vapour hold नहीं कर सकता, तो वो इस कंडीशन में क्या करेगा, कुछ प्रेशर एग्जर्ट करेगा इस फ्री सरफेस पे लिक्विड के, और यही प्रेशर हमारा VAPOUR PRESSURE कहलाता है। देखिए अब हम यहाँ पे एक अलग कंडीशन लेते हैं। यहाँ पे 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे नॉर्मल टेम्परेचर पे आप देख रहे हैं कि ये एक तरीके से यहाँ पे बॉइलिंग पॉसिबल है। किस तरीके से?
अगर मैं यहाँ पे इस जो भी ये मेरे पास स्पेस है वाटर से ऊपर का, अगर मैं इसका प्रेशर vapour pressure से, जो भी प्रेशर मैं किसका, किसकी प्रेशर की बात कर रहा हूँ, जो भी इस लिक्विड सरफेस से ऊपर का स्पेस है, अगर उसका प्रेशर vapour pressure के इक्वल या vapour pressure से कम हो जाए, vapour pressure से कम हो जाए या उसके इक्वल हो जाए, तो यहाँ पे बॉइलिंग पॉसिबल है। यही हमने डिफरेंस में देखा था कि कुछ पॉइंट्स गलत हो गए थे बॉइलिंग के लिए। क्यों? क्योंकि जो बॉइलिंग है वो ज़रूरी नहीं कि वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे ही हो, वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे भी हो सकती है। कैसे? हमने कहा अगर हम किसी तरीके से लिक्विड सरफेस के ऊपर का जो स्पेस है, लिक्विड के ऊपर का जो स्पेस है उसका प्रेशर vapour pressure के इक्वल या कम कर दें तो वहां पे बॉइलिंग हो जाती है। तो हम यानी कि किसी भी टेम्परेचर पे, चाहे 10 डिग्री सेंटीग्रेड हो चाहे 30 डिग्री सेंटीग्रेड हो, किसी भी टेम्परेचर पे वाटर को बॉईल कर सकते हैं या किसी भी लिक्विड को बॉईल कर सकते हैं। तो यही था कि अब हमें यहाँ पे समझ में आया कि हमें बॉइलिंग करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ पे कोई एक्सटर्नल एजेंसी का यूज़ करें, किसी एक्सटर्नल सोर्स का यूज़ करें, फिर बॉईल करें 100 डिग्री सेंटीग्रेड अचीव करने पर। तो हम क्या कर सकते हैं, हम ये कर सकते हैं कि जो लिक्विड के ऊपर का स्पेस है किसी तरीके से हम उसका प्रेशर जो है vapour pressure जितना या उससे कम कर दें, तो ऐसा करने पर लिक्विड जो है वो बॉयल हो सकता है। तो यहाँ पे हमें पता चला कि जो हम डिफरेंसेस देख रहे थे कि बॉइलिंग जो है वो किसी भी टेम्परेचर पे हो सकती है, तो सर्टेन की ज़रूरत नहीं है। 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे भी बॉइलिंग की जा सकती है। कंडीशन क्या होनी चाहिए कि लिक्विड के ऊपर का जो सरफेस है उसका प्रेशर vapour pressure जितना है उससे कम कर दिया जाए किसी भी तरीके से। सॉलिड टू लिक्विड भी अब ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हमने कहा एक्सटर्नल एजेंसी की ज़रूरत ही नहीं है, बॉइलिंग को आप वैसे भी कर सकते हैं, बस प्रेशर को चेंज करना है, ठीक है। और साथ में एक्सटर्नल सोर्स का रिजल्ट होता है हम कहते हैं, तो एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत नहीं है, मतलब कि हम सराउंडिंग की कंडीशंस को, उसके प्रेशर या टेम्परेचर को चेंज करके भी बॉइलिंग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ फैक्टर्स हैं जो कि vapour pressure को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहला है टेम्परेचर। देखिए vapour pressure जो होता है वो फंक्शन होता है टेम्परेचर का। कैसे? हमने देखा था कि किसी भी सिस्टम का जो उसकी एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी होती है वही टेम्परेचर होती है। यानी कि अगर किसी सिस्टम की हर एक मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाए तो उस पूरे सिस्टम का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। तो टेम्परेचर कब बढ़ रहा है? जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है। और काइनेटिक एनर्जी अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो जो लिक्विड होगा वो किस में बदल जाएगा? गैस में बदल जाएगा, है ना। या फिर यूं कह लें कि अगर वो सरफेस पे प्रेजेंट है हमारे वाटर मॉलिक्यूल्स, तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ने के कारण कोहेसिव फोर्स से बहुत ज़्यादा अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है तो फिर क्या होता है, रेट ऑफ इवेपोरेशन होता है और vapour pressure उतना ही ज़्यादा बढ़ता है जितना रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ता है। तो यहाँ पे हमने कहा कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी और काइनेटिक एनर्जी से मॉलिक्यूलर एक्टिविटी बढ़ेगी और मॉलिक्यूलर एक्टिविटी बढ़ने से vapour pressure बढ़ेगा। तो टेम्परेचर के साथ साथ आप देख सकते हैं जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे यहाँ पे प्रेशर, vapour pressure जो है वो इंक्रीज करता है। यहाँ पे आप कुछ एग्जाम्पल भी देख सकते हैं इस तरीके से। देखिए किस तरीके से टेम्परेचर अफेक्ट करता है vapour pressure को। तो यहाँ पे देखिए 5 डिग्री सेंटीग्रेड पे 6.5 mm ऑफ Hg vapour pressure होता है इसमें, वाटर में। और इसी तरीके से आप बढ़ाते रहें, 10 डिग्री सेंटीग्रेड अगर आपने टेम्परेचर कर दिया तो 9.2 vapour pressure बढ़ जाएगा और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे कितना हो जाएगा, 760 mm ऑफ Hg। तो इस तरीके से टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ vapour pressure बढ़ता है। दूसरा फैक्टर क्या है जो vapour pressure को अफेक्ट करता है? नेचर और type of liquid. Nature, type of liquid. देखिए अगर यहाँ पे अलग-अलग लिक्विड हैं, वाटर का देखिए 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे बॉयल करता है, और एथिल, एथिल अल्कोहल को देखें या क्लोरोफॉर्म को देखें, इनका बॉइलिंग पॉइंट अलग-अलग टेम्परेचर पे है, तो मतलब कि इनका जो vapour pressure होगा वो अलग-अलग होगा। कैसे? अगर ये अलग टेम्परेचर पे, अ, बॉयल हो रहा है तो मतलब कि टेम्परेचर वेरी कर रहा है, तो उसके साथ-साथ vapour pressure भी बदलेगा, क्योंकि हमने कहा था कि vapour pressure जो है वो टेम्परेचर का फंक्शन है। तो अगर डिफरेंट डिफरेंट फ्लूइड्स के लिए उनका बॉइलिंग टेम्परेचर अलग-अलग है तो उनके लिए vapour pressure भी अलग-अलग होगा। या फिर आप यहाँ पे और समझ सकते हैं इसको। देखिए वाटर के लिए जो प्रेशर है, vapour pressure है, वो कितना है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे, वो कितना है 2.345 किलो पास्कल। पेट्रोल के लिए 10 किलो पास्कल और बेंजीन के लिए 30 किलो पास्कल, और इसी तरीके से मरकरी के लिए भी। तो इसका मतलब क्या है, अगर मुझे किसी भी लिक्विड का vapour pressure पता है तो मुझे ये पता चल जाता है कि वो कितना ज़्यादा वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल मतलब उसमें रेट ऑफ इवेपोरेशन कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें वाटर के लिए 2.345 किलो पास्कल है, इसका मतलब कुछ अमाउंट है। अगर वाटर की जगह पे आ जाए पेट्रोल तो वो उससे 5 टाइम्स ज़्यादा है, ठीक है ना, उसमें vapour pressure 5 टाइम्स ज़्यादा है, तो उसमें और ज़्यादा मॉलिक्यूल्स इवेपोरेट करेंगे या फिर कहें और ज़्यादा मॉलिक्यूल्स कंडेंस होंगे, ठीक है ना, इवेपोरेशन के साथ साथ। और उसमें vapour pressure हाई होगा, मतलब कि जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट करेंगे सैचुरेशन कंडीशन में, किस पे, इस लिक्विड की फ्री सरफेस पे, ठीक है। तो ऐसे ही बेंजीन में और ज़्यादा हो गया तो इसका vapour pressure और ज़्यादा है, रेट ऑफ इवेपोरेशन और ज़्यादा है, ठीक है, तो ये और ज़्यादा वॉलेटाइल है। मरकरी की तरफ जाएं तो यहाँ पे क्या हो गया, 0.16, 0.16 मतलब इसमें काफ़ी कम vapour pressure है, इसीलिए ये वन ऑफ द रीज़न है कि क्यों मरकरी जो है आपके थर्मोमीटर या फिर प्रेशर मेजरमेंट डिवाइसेस में यूज़ होता है।